नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित गुप्ता स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम करने वाले हैं NIOS class 12 के vocational subject computer hardware assembly and maintenance के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपका थ्योरी का एग्ज़ाम कितने मार्क्स का आता है, प्रैक्टिकल कितने मार्क्स का होता है, बुक का पीडीएफ आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का पीडीएफ आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें सारे के सारे क्वेश्चन जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 25 क्वेश्चन है एमसीक्यूज मिला के। तो ये जितने भी क्वेश्चन है ना, इसमें से मोस्टली जो है रिपीटेड क्वेश्चन है जो एग्जाम में बार बार लगातार पूछे जा रहे हैं, उन टॉपिक्स से निकाले गए हैं। और टोटल कितने चैप्टर आपके सिलेबस में वो सारी चीज़ें बताऊंगा, क्योंकि बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि वो computer hardware and assembly maintenance का जो सब्जेक्ट है उसका कोई भी स्टडी मटेरियल अवेलेबल नहीं हो पा रहा, हमें सिलेबस नहीं पता। अब सिलेबस नहीं पता होगा तो बच्चे कवर कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आप बात करते हैं कि पीडीएफ, बुक का पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना है। उसके बाद जो है हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, क्योंकि थर्टी मार्क्स का आएगा और थर्टी मार्क्स में से मोस्टली कुछ क्वेश्चन इसमें से आ सकते हैं, क्योंकि इंपॉर्टेंट बोला है मैंने तो मोस्टली इसमें से आने के चांसेस है। लेकिन उसके अलावा आपको सिलेबस भी पता होना चाहिए, थोड़ा बहुत आप खुद भी पढ़ लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तो चलिए बताता हूँ मैं आपको क्या क्या सिलेबस है। सब्जेक्ट आपका ये पूरा का पूरा इंग्लिश मीडियम में रहेगा, हिंदी मीडियम में नहीं है ये, ठीक है। तो इस वजह से मैंने पीडीएफ भी हिंदी मीडियम में नहीं बनाया। इसका एग्जाम जो होगा आपका वो भी क्वेश्चन पेपर पूरा का पूरा इंग्लिश मीडियम में आएगा, हिंदी मीडियम में नहीं आएगा। तो सबसे पहले आपका आ जाता है चैप्टर नंबर वन, जिसका नाम है introduction to computers, computer chapter two computer component, chapter three data representation. तो इसके अंदर क्या क्या टॉपिक्स आते हैं वो भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले जो चैप्टर वन है हमारा इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर, इसमें क्या पढ़ोगे आप, फंक्शन क्या होते हैं कंप्यूटर के, characteristics of a computer, computer generation, types of computers, computer applications of computers. तो ये सारे टॉपिक्स जो है आपका इसमें इस चैप्टर में कवर हो रखा है। तो आप कुछ चैप्टर्स जो है मैंने डाटा, जैसे कि डाटा एंट्री का अपलोड कर रखी वीडियो, उसमें से देख के कर सकते हो। इसमें से कुछ चैप्टर्स जो है, जैसे चैप्टर वन हो गया और चैप्टर टू जो हो गया, ये दोनों के दोनों कहाँ से आ जाते हैं आपके नॉर्मल डाटा एंट्री वाला जो सब्जेक्ट है उसके चैप्टर वन और चैप्टर टू को देखकर आप इन दो चैप्टर को कवर अप कर सकते हो, ठीक है। सिलेबस लगभग लगभग दोनों का सेम ही है इसमें, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर है डाटा रिप्रेजेंटेशन इन कंप्यूटर, और इसमें तीन टॉपिक्स है, डाटा रिप्रेजेंटेशन, सेकंड है नंबर सिस्टम, थर्ड है करेक्टर रिप्रेजेंटेशन, ठीक। उसके बाद चैप्टर नंबर फोर में आ जाता है anatomy of a computer system.
Components of computer system, memory and its types, motherboard, clock chip and C M O S, battery, power supply. इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर आ जाता है हमारा टूल्स फॉर असेंबलिंग कंप्यूटर। इसमें क्या क्या है, पहले टूल्स, फिर प्रिकॉशनरी मेजर्स और असेंबलिंग। उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर आ जाता है असेंबलिंग अ पर्सनल कंप्यूटर। इसमें भी दो ही टॉपिक है हमारे, असेंबलिंग और डिसअसेंबलिंग, दोनों के स्टेप्स लिखे हुए हैं। तो ये दोनों, ये चैप्टर अच्छे से कर लेना, दो ही टॉपिक है, तो स्टेप्स पढ़ लोगे आप तो काफ़ी है इसमें से, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है आपका प्रिपेयरिंग सिस्टम फॉर इंस्टॉलेशन। तो इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट है, एक तो बूटिंग इंपॉर्टेंट है, ठीक है, BIOS, basic input output system, इसको बाइस भी बोलते हैं, बी आई ओ एस, ठीक है, हार्ड डिस्क ड्राइव्स, सीमोस, मतलब ये पूरे पांच ही टॉपिक्स है वैसे तो इसमें, इनको अच्छे से एक्सप्लेन किया गया होगा। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉलेशन। तो इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, विंडोज सेवन इंस्टॉलेशन और यूबंटू इंस्टॉलेशन, यानी लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉलेशन जो है ये इंपॉर्टेंट आ जाता है। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है नेटवर्क बेसिक्स, ठीक है। तो इसमें क्या क्या आ जाता है, network terminologies, classification of network, transmission of media, network topologies, network models, network protocols. तो बहुत थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा ये चैप्टर, तो इसको आप अगर स्किप करना चाहते हो तो स्किप कर दीजिएगा, ठीक है। एग्जाम में थोड़ा सा टाइम है तो आप पढ़ सकते हो अभी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अलावा इनको ज़रूर देख लेंगे एक बार चैप्टर्स को। इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर है network configuration, configuration Windows system for networking, configuration Linux system for networking, ठीक है। इसमें विंडोज सेवन था और इसमें क्या है, लिनक्स है। इसके बाद और भी है, तुझे क्या दिक्कत है। नेक्स्ट चैप्टर जो है हमारा problem diagnosis, trouble shooting and maintenance. ये थोड़े से मुश्किल मुश्किल से चैप्टर्स है इसमें, लेकिन आप स्टार्टिंग के चैप्टर कवर अप करके बड़े आराम से कर सकते हैं। मैं जो इजी इजी चैप्टर है वो बता दूंगा, वो आप कर लीजिएगा, ठीक है। तो उससे बहुत ज़्यादा आपकी हेल्प हो जाएगी। इंगेज विद कस्टमर्स, इसमें चार टॉपिक्स है आपके, interacting with customer, understanding customers requirement, suggestion, suggesting solution, achieving productivity and quality, ठीक है। नेक्स्ट जो आ जाता है हमारा कोऑर्डिनेट विद कलीग्स, इसमें भी पांच टॉपिक आपको दिख रहे होंगे। तो ये सारा आपका है सिलेबस इसका, और पूरी बुक जो है मैंने डाल दी है, पीडीएफ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। तो सबसे पहले जो इसमें से मेन मेन टॉपिक्स वगैरह है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो पहले तो आपका इसमें से कंप्यूटर इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर में आपको ये चैप्टर पूरा कर लेना, चैप्टर वन और चैप्टर टू आराम से पूरा कर लीजिएगा, वीडियो भी आपको मिल जाएगी, उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो चैप्टर वन और चैप्टर टू आपका यहीं से कवर अप हो जाएगा, ठीक है। बचता है chapter number two, sorry three. Chapter number three भी थोड़ा सा इजी है, इसमें थोड़ी सी कैलकुलेशंस वगैरह आपको देखने को मिल जाएगी, तो ये भी आराम से हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट जो है anatomy of a computer system, आप इसमें से क्या पढ़ सकते हैं, components of computer system, और मेमोरी एंड इट्स टाइप्स, ये दो टॉपिक्स आपको इजी इजी पड़ जाएंगे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो आ जाता है आपका, इसमें आपका असेंबलिंग, डीअसेंबलिंग, ये डिसअसेंबलिंग, इसके स्टेप्स वगैरह होंगे, तो ये छोटा सा चैप्टर ही है, तो ये दोनों आपको कर लेना है, ठीक है। इसके बाद preparing installation, system for installation, तो इसमें आपको मैंने बताया आपको बायस पढ़ना है, booting and types of booting, बस इतना पढ़ लीजिएगा। और इस वाले में से विंडोज सेवन इंस्टॉलेशन और यूबंटू इंस्टॉलेशन, ये दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने डाल रखे हैं वैसे पीडीएफ में, आप आराम से कर सकते हो। नेटवर्क बाइस में से बेसिस बेसिक्स में से नेटवर्क टर्मिनोलॉजीज और नेटवर्क टोपोलॉजीज, ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और क्लासिफिकेशन ऑफ नेटवर्क, ये तीन टॉपिक इसमें से आपको कर लेने हैं, ठीक। उसके बाद आ जाता है नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन में, ये दोनों टॉपिक स्टार्टिंग के दोनों टॉपिक आपको करने हैं, ठीक है। कॉन्फ़िगरेशन और वायरलेस नेटवर्क विद, देखो ये वाला तो पूरा चैप्टर आपको करना पड़ेगा। कनेक्टिंग विद स्मार्ट टीवी, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कनेक्टिंग स्मार्ट टीवी और configuring a wireless network with Windows seven, ठीक है। और इसके बाद आ जाता है आपका next chapter problem diagnosis, trouble shooting, तो सिस्टम रिकवरी इंपॉर्टेंट है, hardware trouble trouble shooting, system software trouble shooting, network trouble shooting, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। और एक लास्ट वाला जो आ जाता है आपका सिस्टम सिक्योरिटी, ठीक है। तो ये पांच टॉपिक इसमें से हो जाते हैं। फिर है न्यू ट्रेंड्स इन कंप्यूटिंग, तो वर्चुअलाइजेशन पढ़ लेंगे आप एक बार, और क्लाउड कंप्यूटिंग, ये इजी चैप्टर है, पूरा का पूरा चैप्टर इजी है, तो ये वाला आप एक बार देख लीजिएगा, न्यू ट्रेंड्स इन कंप्यूटिंग। और अगर हो पाया तो मैं इसके मैराथन क्लास करवाने की कोशिश करूंगा। एंगेज विद कंप्यूटर, ये भी सॉरी कस्टमर्स, ये भी इजी चैप्टर है, ठीक है। ये दोनों चैप्टर भी इजी इजी आपको पढ़ देंगे, तो ये दोनों चैप्टर आप आराम से कर लीजिएगा। चलिए अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब तक मैंने आपको सिलेबस बता दिया और किस टाइप से आपका क्वेश्चन पेपर आएगा वो भी मैं आपको अभी बता देता हूँ। तो सबसे पहले एक ब्लैंक साइड पे चलते हैं थोड़ी सी, ताकि मैं आपको बता सकूं। तो आठ तो आएंगे आपके एमसीक्यू, एक एक मार्क, हाफ मार्क्स के, सॉरी हाफ मार्क्स के आठ एमसीक्यू आएंगे, यानी चार मार्क्स के आपके एमसीक्यू हो जाते हैं। उसके बाद दो मार्क्स के चार क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, दो मार्क्स के चार क्वेश्चन आएंगे तो आठ मार्क्स उसके हो जाते हैं, तो आठ आठ सोलह। उसके बाद चार मार्क्स के दो क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, सोलह और आठ कितने हो गए, सॉरी आठ और आठ सोलह, सोलह चार बीस, बीस के बाद आपके एक एक मार्क्स के दस क्वेश्चन, ठीक है। दोबारा से समझा देता हूँ मैं आपको। चार मार्क्स का आपका एमसीक्यू आएगा, ठीक, चार मार्क्स का एमसीक्यू, आठ मार्क्स के आपके वेरी शॉर्ट आंसर हो गए, शॉर्ट आंसर आपके आठ मार्क्स के हो जाएंगे, दो क्वेश्चन आएंगे आठ, चार चार नंबर के, और दस जो है एक एक मार्क्स वाले क्वेश्चन आएंगे, इजी होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा दो लाइन में लिखना होगा। और टाइम की बात करें तो टाइम जो है आपको वन एंड हाफ आवर मिलेगा, यानी नब्बे मिनट, डेढ़ घंटे का टाइम आपको मिलेगा, और उसमें आपको ये तीस मार्क्स का पेपर करना है। चलिए अब आ जाते हैं हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन जो है ये भी बहुत दो बार से मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखे तो दो बार से रिपीटिंग क्वेश्चन है ये। What are the major characteristics of computers, तो यहाँ पे इसके करेक्टरिस्टिक्स दे रखे हैं, तो एक मार्क्स के अकॉर्डिंग, दो मार्क्स के अकॉर्डिंग इतना सफिशिएंट है। अगर ये चार मार्क्स के अकॉर्डिंग आता है तो इनको आपको एक्सप्लेन करना होगा, वैसे ये चार मार्क्स में नहीं आएगा क्वेश्चन, तो इतना काफ़ी है। Storage, accuracy, speed, communication, versatility, diligence और ऑटोमेटिक, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है एक्सप्लेन द टर्म वाईफाई। ये भी एक मार्क्स में क्वेश्चन आया हुआ है, तीन से चार बार, दो बार आ रखा है ये भी लास्ट ईयर से, और दो बार से आ ही रहा है, ठीक है। तो explain the term wifi, wifi को अच्छे से एक्सप्लेन किया गया। वायरलेस फिडेलिटी इसकी फुल फॉर्म होती है, फुल फॉर्म्स वगैरह भी आपको याद रखना है क्योंकि एमसीक्यू वगैरह में फुल फॉर्म्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what are what is the advantage of using EP ROM over P ROM. तो यहाँ पे इसका भी एडवांटेज बना दिया, बता दिया गया है, एक, एक मार्क्स में था तो एक एडवांटेज सफिशिएंट है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the function of trivial file transfer protocol. तो यहाँ पे इसको भी बता दिया गया है, is a simple protocol that provides basic file transfer function with no user authentication, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो बार से रिपीटिंग और चार मार्क्स का ये क्वेश्चन है, ठीक है। और जरूरी नहीं इसी तरीके से पूछे, किसी और तरीके से भी पूछ सकता है। इसमें पूछा क्या है, list down the steps which Sapna must perform for achieving this task. क्या करना है उसको, she wants to connect her wifi enabled personal computer to the smart TV, ठीक है। Personal wifi enabled personal computer को टीवी से स्मार्ट टीवी से कनेक्ट करना था। तो सबसे पहले बता दिया स्मार्ट टीवी का यूज़ क्या होता है वो बता दिया गया। उसके बाद यहाँ पे स्टेप्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये स्टेप्स जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये स्टेप्स आपको लिख लेना है, स्क्रीनशॉट मारना चाहते हो स्क्रीनशॉट मार लीजिएगा, पीडीएफ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है what is the purpose of SATA cables. ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये एमसीक्यू में भी आ जाता है काफ़ी बार और एक मार्क्स में भी ये क्वेश्चन आया हुआ है।
ठीक है, तो इसमें आ जाता है serial advantage advance technology attachment SATA और serial ATA cables is an interface use to connect hard drives और एच डी डी भी बोल सकते हैं, hard disk drive and optical drives to a computer's motherboard. ठीक है, अब देखो यहाँ पे ये दो मार्क्स का क्वेश्चन आता ज़रूर है, कन्वर्जन वाला, दोनों में से कोई भी आ जाएगा, आपको करना सीखना है। सबसे पहली बात न्यूमेरिकल में वैल्यू चेंज हो सकती है, करना आना चाहिए आपको, ठीक है। और ज़रूरी नहीं है आपका डेसिमल से ऑक्टल में है या ऑक्टल से डेसिमल में है, ज़रूरी नहीं है, बाइनरी वाला भी आ सकता है। तो चैप्टर में एक बार देख लीजिएगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी आपकी। उसमें चैप बुक मिल जाएगी आपको, उसमें से देख लीजिएगा, दो मार्क्स का एक क्वेश्चन पक्का आएगा ये, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, दोनों ही क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोनों में से एक तो पक्का आएगा, या तो ये दोनों में से कोई एक आ जाएगा, या वो जो मैंने वही बताया आपको कन्वर्जन में आ ही जाएगा। तो इसका कन्वर्जन इस चैप्टर में से जो चैप्टर थ्री बताया था मैंने, उसमें से खाली कन्वर्जन कन्वर्जन देख लेना आपने, ठीक है। करते कैसे हैं, तो देखो, तो ऑक्टल में जाते हैं तो एट लिखा रहेगा नीचे, ऑक्टल में है ये, और डेसिमल में यानी टेन होता है नीचे। जाते कैसे हैं, सबसे पहला नंबर क्या है, सिक्स, सिक्स इंटू एट, ठीक है, पावर कितनी, तीन पावर, ठीक है, कौन सी प्लेस पे, क्योंकि देखो तीसरे नंबर पे आ जाता है ना, zero one two three, three number पे आ गया, इस अकॉर्डिंग गिना जाता है। अब उसके बाद सेवन, नेक्स्ट नंबर क्या था, नेक्स्ट डिजिट क्या था हमारी सेवन, सेवन सब में एट रहेगा ही रहेगा। पावर जो है वो क्या होती रहेंगी, इसके अकॉर्डिंग आपको चेक करना है, ठीक है। जैसे ये प्लेस है पीछे से चेक करते चलेंगे आप, यहाँ पे जैसे जीरो हो गया, जीरो पे जीरो, फाइव की पावर वन, टू की पावर, सेवन की पावर टू और सिक्स के ऊपर थ्री, मतलब यहाँ पे एट के ऊपर ये पावर लगनी है, ठीक है, इस अकॉर्डिंग चलती है। तो एट के पावर जीरो रहती है तो मतलब वन होता है, वन होता है, मतलब एट क्या है, कोई भी नंबर की अगर पावर जीरो है तो वो वन हो जाता है। तो जीरो से वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो ही आ जाएगा। फाइव की, एट की पावर वन यानी एट, फाइव एट जा फोर्टी आ गया हमारा। सेवन, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर और सेवन से इंटू करेंगे तो फोर फोर्टी एट आ जाता है। एट का क्यूब हमारा फाइव ट्वेल्व हो जाता है, सिक्स से इंटू करेंगे तो थ्री थाउजेंड सेवेंटी टू आ जाता है। अब इन सबको जोड़ेंगे तो थ्री फाइव सिक्स जीरो आ जाता है। और जब इसको फिर इसको इस तरीके से हमें लिखना पड़ेगा ब्रैकेट में डाल के, ठीक है, तो ये हमारा आंसर हो जाता है। ऐसा सोल्यूशन आपको करके दिखाना पड़ेगा, इतना करने पे आपको दो मार्क्स मिल जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट जो है आपका ये डेसिमल में दे रखा है, इससे डेसिमल से ऑक्टल में जाना है। तो इसमें देखो उल्टा चलता है, चलता क्या है सिंपल बताता हूँ। सबसे पहले जो भी नंबर है उसको आप आठ से डिवाइड करोगे तो फोर थ्री जीरो टू को आपने किससे डिवाइड करा, आठ से डिवाइड करा। तो मैंने आठ से डिवाइड करा तो रिमाइंडर जो बचेगा ना उसको लास्ट में लिखना है, ठीक है, पीछे से लिखना चालू करना है, यानी क्या है सिक्स, तो सिक्स लिख दिया मैंने पीछे। फिर जो क्वाइटेंट आया ना मेरा, ठीक है, उस क्वाइटेंट को दोबारा आठ से डिवाइड करूँगा। फिर मैंने आठ से डिवाइड करा, सिक्सटी सेवन आया, रिमाइंडर बचा वन, मैंने पीछे इसके वन लगा दिया। ठीक है, उसके बाद सिक्सटी सेवन को मैंने दोबारा एट से डिवाइड करा, रिमाइंडर बचा थ्री, तो मैंने थ्री लिख दिया। ठीक है, एट बार में आया था सिक्सटी सेवन, है ना, सिक्सटी फोर आता, तीन बच जाता है। फिर एट को एट से करा तो वन बार में ख़त्म हो गया, रिमाइंडर क्या आया, ज़ीरो आया। फिर वन को वहाँ लिखा तो वन को मैंने एट से जब डिवाइड करा तो ज़ीरो से मल्टीप्लाई करा तो रिमाइंडर कितना बचा, वन। तो ये जो है मेरा नंबर बन जाता है वन ज़ीरो थ्री वन सिक्स। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये कर लेना है, one zero three one six, इस तरीके से बन जाएगा। जो सबसे लास्ट में नंबर होता है उसको सबसे पहले लिखा जाता है। यहाँ पे लिखा होगा, आपको दिख रहा होगा लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट और मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट। ठीक है, तो ये आपका आंसर आ गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the function of floating point unit. ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे इंपॉर्टेंट है खैर इसमें तो ये पीडीएफ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का है, बस कुछ क्वेश्चन जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which tool is used to make a cable joint inside a computer and why. Coupler is used to make a cable joint inside a computer because it ensures safety from shortcuts, sorry short circuits, shortcut बोल दिया मैंने। What is bias attack? Bias attack क्या होता है ये पूछा गया है इस क्वेश्चन में। ठीक है, इसको देख लेना। उसके बाद यहाँ पे आपको एक एमसीक्यू आ जाता है, which of the following is equal to one terabyte. तो वन टेराबाइट एक जीबी के बराबर, एक हज़ार चौबीस जीबी के बराबर होता है। तो यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ, एट बिट मिलके कितना बनाता है, एक बाइट बनाता है, B Y T E S. ठीक है, अगर एमसीक्यू में पूछता है तो आप आराम से कर लो, ये हो जाता है। उसके बाद बात करते हैं एक हज़ार चौबीस बाइट की, बाइट्स की। ठीक है, तो ये किसके बराबर होता है, वन के बी के बराबर होता है। ठीक है, किलो बाइट्स। ठीक, और एक हज़ार चौबीस के बी किसके बराबर होता है, एक एम बी के बराबर होता है, मेगाबाइट। ठीक है, एक हज़ार चौबीस एम बी किसके बराबर होता है, वन जी बी के बराबर होता है। ठीक है, एक हज़ार चौबीस जी बी किसके बराबर होता है, वो वन टेराबाइट के बराबर होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following protocols allow secure file transfer between two computers. तो ये एफ टी पी होता है, यहाँ पे फुल फॉर्म पूछ सकता है, तो एफ टी पी की तो फुल फॉर्म ही होती है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल्स, और एच टी टी पी की फुल फॉर्म होती है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल्स। तो ये सारे फुल फॉर्म्स आपको पता होनी चाहिए, एमसीक्यू में पूछ सकता है कभी भी। चलिए अब नेक्स्ट ये वाला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है ये भी चार मार्क्स का क्वेश्चन है। तो मैंने बोला था आपको इंस्टॉलेशन ऑफ विंडो सेवन, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आएगा ही आएगा, या तो ये आएगा या तो वो आ जाएगा, ठीक है। यूनिक्स वाला, लिनक्स वाला आ जाएगा या तो विंडोज सेवन की इंस्टॉलेशन आएगा ही आएगा, दोनों में से एक क्वेश्चन पक्का आएगा चार मार्क्स का, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये दोनों ज़रूर अच्छे से रट लेना है आपने, ये याद कर लेना है, समझ लेना है, ठीक है। आई होप आप समझ रहे होंगे मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे स्टेप्स लिखे गए हैं, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, पीडीएफ तो आपको मिल ही जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। फटाफट से स्क्रीनशॉट जिसको लेना है स्क्रीनशॉट ले सकता है। मैं बिल्कुल धीरे धीरे स्क्रॉल कर रहा हूँ, ठीक है। बहुत ज़्यादा स्टेप्स है इसमें, अराउंड ट्वेंटी स्टेप्स है, ठीक है। चलिए next question, question number fifteen. इसमें जैसे मैंने अभी बताया था वो लिन, अ, हमारा विंडोज़ फाइव का, सेवन का था, ये लिनक्स का है, ठीक है। तो यहाँ पे इसके स्टेप्स लिखे गए हैं, ठीक है। तो स्टेप्स देख लीजिएगा, धीरे धीरे स्क्रॉल करता हुआ चलूँगा मैं ताकि आपको भी दिक्कत ना हो स्क्रीनशॉट लेने में। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस आपके लिए और आती रहेंगी। वोकेशनल सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई भी मटेरियल वगैरह आपको कहीं पे भी वैसे अवेलेबल नहीं हुआ होगा। इसकी प्रैक्टिकल फाइल भी हमने प्रोवाइड करी थी और आपको वो कहीं पे भी अवेलेबल नहीं हो रही थी, जानते होंगे अगर आप हमारे चैनल से पहले से जुड़े हुए हैं तो। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आ जाता है, sometimes while exploring a secured website on the internet the message पे the message page can not be displayed pops up, how will you resolve this problem. तो यहाँ पे आंसर लिखा हुआ है इसका, ये देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Give two advantages of fibre optic cables over coaxial और ट्विस्टेड पेयर केबल। तो यहाँ पे उसके दो एडवांटेज दे दिए उन दोनों के ऊपर फाइबर ऑप्टिक केबल्स के। तो पहला आपको इधर दिख रहा होगा और सेकंड वाला जो है यहाँ पर है, ठीक है। दो मार्क्स का ये भी क्वेश्चन था। इसके बाद ये वाला क्वेश्चन जो है एक मार्क्स में आया हुआ है। Why is it preferred to use LED torch over conventional torch? ठीक है, तो क्यों है conventional longer life than conventional torch, consumes far less energy, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है what is four zero four page not found error. तो यहाँ पे four zero four not found error को समझा दिया गया है। और उसके बाद अगर क्वेश्चन में पूछ लेता है इसके कारण कि क्यों होता है ऐसा, क्यों होता है ऐसा, तो नीचे रीजंस भी बता दिए गए हैं, ठीक है। चार रीजंस बताए हुए हैं। इसके बाद आपका यहाँ से अब एमसीक्यू स्टार्ट हो जाते हैं। यहाँ जैसे मैंने बोला था फुल फॉर्म्स पूछ लेता है, तो यहाँ पे पूछा हुआ है। और बुक में भी काफ़ी सारे एमसीक्यू वगैरह है, फिल इन द ब्लैंक्स है, विद आंसर होंगे उनके, चैप्टर के एंड में आपको आंसर मिल जाएंगे, तो वहाँ से ज़रूर उन MCQ fill in the blanks को याद कर लें, ठीक है। क्वेश्चन आंसर भी दिए गए हैं, उन आंसर्स को ढूंढने की कोशिश करें और उन सारे आंसरों को याद कर लें, तो आपके लिए आपका एग्ज़ाम बहुत ही बेस्ट जाएगा, मैं बता दे रहा हूँ आपको, ठीक है। ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं होगा पेपर, थर्टी मार्क्स का ही पेपर है, बाकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कवर करने से आपका काफ़ी ज़्यादा कवर हो जाएगा, ठीक है। तो एन आई सी की फुल फॉर्म हो जाती है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। इसके बाद question number 21, the task of performing arithmetic and logical operation is performed by ALU, ठीक है। अर्थमेटिक लॉजिकल ऑपरेशन कौन कंट्रोल करता है? ALU कंट्रोल करता है, ठीक है। ALU and CU are jointly known as, ALU और CU को मिला के क्या बनता है? CPU बनता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बोला हुआ है data control and data control and address bus together constitute system bus. System bus बनाती है ये तीनों मिलके। Which register is used for storing the result that are produced by ALU? तो accumulated register इसका आंसर आ जाता है। इसके बाद लास्ट MCQ जो है, which of the following is not essential characteristics of cloud computing, तो इसका आ जाता है स्टैटिक, स्टैटिक, सॉरी, स्टैटिक एनवायरनमेंट। और इसी के साथ जो है सारे आंसर आपके खत्म होते हैं। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और कोई डाउट या कोई प्रॉब्लम होती है तो हमारे व्हाट्सअप नंबर भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया है, और कमेंट सेक्शन भी खुला हुआ है, तो बिंदास बेझिझक अपने डाउट्स वहां पे बोलकर क्लियर करें। Thanks for watching us, have a nice day, all the best for your each and every exams.